तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो, ये स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में मैं जितना क्वेश्चन कर रहा हूँ उतना अगर सारा कर लोगे, ठीक है ना, तो एक क्वेश्चन जनरली आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से। कहता है कि लेटेस्ट आया हुआ है द रेशियो ऑफ द, ध्यान से समझना, ratio of contribution made by the electric field and magnetic field, मतलब इलेक्ट्रिक और magnetic Field का जो दोनों कंपोनेंट हैं to the intensity of electromagnetic wave, मतलब इंटेंसिटी जो बनती है इलेक्ट्रोमैग्नेट की वेव की, उसमें इलेक्ट्रिक और magnetic Field के कंपोनेंट का रेशियो कितना है, इलेक्ट्रिक और magnetic Field का कितना कंट्रीब्यूशन है। जैसे मान लो कोई बल्ब लाते हो तो लेस ब्राइट होता है, कोई लाते हो हाई ब्राइट होता है, तो जो हाई ब्राइट है उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो उसमें उसमें इलेक्ट्रिक Field और magnetic Field की जो रेशियो है वो कितना है, ठीक है, समझ रहे हो। तो इस क्वेश्चन को तुम दो मेथड से करते हो। फर्स्ट मेथड है थियरी से कर सकते हो, बेसिक लॉजिक से, जो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होगा कि अगर कोई भी अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, this is any electromagnetic wave which is propagating positive X axis में जा रही है, तो जो मैग्नेटिक यहाँ से जो इलेक्ट्रिक Field, ये जो है ब्लू करके जो इलेक्ट्रिक Field है, इसकी जो एनर्जी होती है, एनर्जी डेंसिटी मतलब एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, और जो magnetic Field होती है इसकी energy density per unit volume, वो क्या होती है, इक्वल होती है। समझ में आया? तो जब एनर्जी डेंसिटी इक्वल है तो इंटेंसिटी भी इन दोनों का सेम होता है, ठीक है ना। तो इंटेंसिटी जो रेशियो होती है, intensity due to electric field ratio intensity due to magnetic field one ratio one आ जाता है, ठीक है ना। तो मेन जो है आ, अपना फर्स्ट ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन सही है। सेम इंटेंसिटी के इलेक्ट्रिक और magnetic Field होते हैं, नहीं तो आपको go through the formula. Second method है, अगर आप इसको फार्मूले से करोगे तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है ना। देखो इंटेंसिटी क्या होता है, अगर कोई एरिया ले लो, this is the perpendicular area, और इधर से वेव आ रही है, एनर्जी इंसिडेंट हो रही है परपेंडिकुलर टू दिस एरिया, तो intensity on this area define is energy incident, energy incident per unit area per second intensity को हम डिफाइन करते हैं, ठीक है। अब एनर्जी डेंसिटी जो होती है, energy density of electric field आप सबको पता होगा, पढ़े होंगे, half epsilon naught electric field के एम्पलीट्यूड का square, half magnetic field energy, half magnetic field के एम्पलीट्यूड का एप्सिलॉन नॉट पढ़े होंगे। तो इसी फार्मूले को इंटेंसिटी हमें निकालना है, इनका रेशियो कितना है, तो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक Field और divided by intensity of magnetic field. तो अगर तुम देखोगे इनका रेशियो निकालने के लिए, आ, देखो वही नहीं कहते हैं ना कि अगर बेसिक से कॉन्सेप्ट से जानोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन तो तुम कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हो। तो इंटेंसिटी ऑफ magnetic Field, तो intensity of electric field half epsilon naught E का स्क्वायर और हाफ यहाँ से magnetic Field का स्क्वायर और यहाँ से म्यू नॉट, तो हाफ ने हाफ को काट दिया और इसको मैं लिख सकता हूँ एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ ई बाई बी का होल स्क्वायर। अब आप पत, पता होगा आपको कि जो इलेक्ट्रिक Field की एम्पलीट्यूड होती है सी टाइम्स magnetic Field की होती है। इलेक्ट्रिक Field की जो एम्पलीट्यूड है very very greater than magnetic Field के एम्पलीट्यूड से होती है, तो ये एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ई बाई बी की जो वैल्यू आ जाएगी वो सी आ जाएगी। और स्पीड ऑफ जो लाइट होता है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है, अभी यहाँ लाइट लेंगे आ, तो वैक्यूम में लेंगे, तो वैक्यूम में लेंगे तो जो स्पीड होती है वो सी होती है, वो होती है one upon epsilon naught mu naught under root, ठीक है। तो इसका जब स्क्वायर करोगे epsilon naught mu naught, epsilon naught mu naught जब स्क्वायर करोगे तो वन अपान सी स्क्वायर आएगा। ये दोनों वैल्यू अगर इसमें रख दोगे तो ये इस फार्मूले, ये फार्मूला मुझे कुछ ऐसा दिखेगा जो इंटेंसिटी रेशियो है वन अपान सी का स्क्वायर और ई बाई बी भी सी का स्क्वायर, तो सी स्क्वायर सी स्क्वायर, तो क्या निकाल रहे थे, ई बाई बी निकाल रहे थे। तो intensity of electric Field divided by intensity of magnetic Field is equal to one ratio one, मतलब intensity of electric Field equal to intensity of magnetic Field ये बराबर होता है, ठीक है ना, मतलब थर्ड ऑप्शन सही है। Thank you.